नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि sumo cold tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, sumo cold tablet को कैसे लेना चाहिए और sumo cold tablet की वजह से क्या Side Effects हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि sumo cold tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए और किन कंडीशंस में sumo cold tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। Sumo cold tablet का उपयोग common cold यानी सर्दी जुकाम के लक्षणों से राहत पाने के लिए किया जाता है, जैसे नाक से पानी बहना, छींक आना, नाक का बंद होना, गले में खराश होना, खांसी होना आदि लक्षण सर्दी जुकाम होने पर हो सकते हैं। इसके अलावा कुछ व्यक्तियों में सर्दी जुकाम होने पर सिर दर्द और बुखार भी हो सकता है। Sumo cold tablet बुखार और सिरदर्द को भी ठीक करती है। वैसे sumo cold tablet खांसी से भी राहत दिलाती है, लेकिन यदि आपको खांसी फेफड़ों में इन्फेक्शन होने की वजह से आ रही है तो sumo cold tablet इन्फेक्शन को ठीक नहीं करती है। दोस्तों, कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि sumo cold tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। Sumo cold tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है, लेकिन sumo cold tablet को खाली पेट लेने से कुछ व्यक्तियों में उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना और पेट में बेचैनी की समस्या हो सकती है। इसलिए यदि किसी व्यक्ति को sumo cold tablet को लेने के बाद उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना और पेट में बेचैनी की समस्या होती है तो ऐसे व्यक्तियों के लिए sumo cold tablet को खाना खाने के बाद लेना रिकमेंडेड होता है। बारह वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर sumo cold tablet को दिन में दो से लेकर तीन बार लेने की सलाह देते हैं, लेकिन sumo cold tablet की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको sumo cold tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना sumo cold tablet को नहीं लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि sumo cold tablet की वजह से क्या Side Effects हो सकते हैं। वैसे sumo cold tablet की वजह से ज्यादातर व्यक्तियों में कोई Side Effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में sumo cold tablet की वजह से कुछ Side Effects हो सकते हैं। Sumo cold tablet की वजह से कुछ व्यक्तियों में उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, सिर दर्द, मुंह में सूखापन, शरीर में थकान होना, हल्का हल्का सिर घूमने का आभास होना और नींद अधिक आ सकती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि sumo cold tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए और किन कंडीशंस में sumo cold tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। किडनी की बीमारी से पीड़ित व्यक्तियों को sumo cold tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए, क्योंकि किडनी की बीमारी से पीड़ित व्यक्तियों में sumo cold tablet की डोज घटानी पड़ सकती है। अगर किसी व्यक्ति को sumo cold tablet या इसके किसी भी इंग्रेडिएंट जैसे पैरासिटामोल या फेनिलेफ्रीन आदि से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों के लिए sumo cold tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए। अब हम जानेंगे कि क्या प्रेग्नेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं sumo cold tablet को ले सकती है या नहीं। प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए sumo cold tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए sumo cold tablet का सेवन करना सुरक्षित है, लेकिन स्तनपान करा रही महिलाओं को sumo cold tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को sumo cold tablet को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका sumo cold tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।